चलिए वेरी वेरी गुड इवनिंग लास्ट क्लास में मैंने एक वीडियो अपलोड किया था और वो वीडियो कंटेंट में डाल दिया था जो कि एक सवाल था उसके अंदर हमने क्या त्रीखा था प्रॉफिट एंड लॉस बनाना ठीक है न 8.20 आपका इलिस्ट्रीशन था आज एक लास्ट टॉपिक है इस चेप्टर का इस चेप्टर का नहीं जो हमारा प्रॉसेस का इसके बाद हमारा प्रॉसेस में स्टार्ट होगा लास्ट टॉपिक जो की है डबलो आईपी जो बहुत है तो आज हमारा एक लास्ट कोशन है और यह जितने भी कोशन आपको बोर्ड में मिलेंगे ना सारे पीडियाफ में मिलेंगे और इन कोशन को आपको करना है देखो यह वाला जो सवाल था ना मैं बच्चों को दिखा भी दूँ जो हमारा सवाल कौन सा करवाय था लास्ट क्लास में जो यह वाला कोशन था ना यह कोशन मैं ओर्डेटी डन करवा चुका हूं है मैंने डाल दिया था पूरी वीडियो पूरी वीडियो मैंने डाल दिय ठीक है तो ये वाला मैंने डन कर दिया है पूरी वीडियो तो ध्यान दे जिन बच्चों ने साइद ना ध्यान दिया हो तो आप जाके देख लीजिए का आपको मिल जाएगा यह यह पूरा हो चुका है सर आज क्या कराओगे आज ये वाला सवाल करेंगे बड़ा सवाल है ले वाइस आरी है आप सभी को एक बार ओके कर दीजिया वाइस सर क्लियर है तो मैं आगे बढ़ जाता हूँ अच्छा हाँ मैंने थोड़ी जल्दी क्लास टार्ट कर दी है आज मैं साथ बजे का शड्यू लगाना भूल गया तो कोई बात ने दीरे दीरे बच्चे आ जाएगे क्लियर है चलिए चलिए कोई बात ने शड्यू साड़े साथ का लगा था तो कोई दिक्कत नहीं पहले हम सवाल को पढ़ लेते हैं बड़े अच्छे से और फिर हम आगे बढ़ेंगे ठीक है ना मैं एक चीज पहले बता दूँ कि यह सवाल आपके नॉलेज को इन्हांस करेगा इस सवाल में स्रिफ और स्रिफ आपके नॉलेज को टेस्टिंग किया जा रहा है कि आपको कितना समझ में आता हो और कितना आप कर सकते हो देखिए कहता है दा प्रोड़क्ट ऑफ क्या कहता है हमारा दा प्रोड़क्ट ऑफ कंपनी पास्ट्रू डिफरेंट प्रॉसेस ए बी और सी सर इसका मतलब तीन प्रॉसेस है Him is a certain expert आपका experience दैट वेस्टी और इसने अपने अनुमान के छेशा ऑप से अपने experience के साबसे बता रख्ण है कि बही और प्रोड़क्ट 1 गराइन दर दो पर definet का यने का एंटर होगा उसका परसंटेज होगा जितना एंटर होगा उसका वेस्टेज होगा कहते है डाइड वेस्टेज ऑफ आफ रूपय सिव्यू की रूपय के बूपय के रिक Kr 광 O कि अभी देख लेतें कर लेंगे वह कोई दिक्कत नहीं है दा कंपनी गी यू फॉलविंग इंफॉर्मिशन और क्या इंफॉर्मिशन देता है कहता है दो हजार यूनिट क्रूड मटीरियल इंटर्डियूज क्रूड सर यह ना तेल कच्चे तेल को कहते है तो इसमें मत समझना सर इसना मतलब क्या है यह माल लेते हैं यूनिट है आठ रुपे के हिसाब से दो हजार यूनिट हम प्रॉसस ए में लगाएंगा है बिसाइड दा फॉलविंग इसके साथ साथ प्रॉसस ए के अंदर हमारा मटीरियल यूज लेबर एक्स्पेंस और प्रॉसस ए से हम सिर्फ और सिर्फ उनिस सो पचास यूनिट निकालने में का किसी में opening और closing stock of under नहीं आया था ठीक है तो सिर्फ opening और closing इसमें आगे है इसलिए हम कर रहे हैं चलिए सर मैं account फटा फट से बना लेता हूं सर इसमें थोड़े number of account ज़्यादा बन सकते हैं तो tension की कोई बात नहीं है देखो मैं फटा फट बना के दिखाता हूं कितने बनेंगे एक process क्योंकि ज़्यादा expensive नहीं है तीनी है तो छोटे छोटे process बनेंगे आप भी मेरे साथ साथ format बना लीजिए है ना यहां particular यूनिट अमाउंट यूनिट अमाउंट यूनिट अमाउंट चलिए सर पहला दो प्रोसर्स चलिए सर तीन कोई बार अब मज्ये की बात है यह बनेगा हमारा process कौन सा ए और यह बनेगा process a का stock यानि सर इसे stock के लिए हम एक अलग से account बना रहे हैं फिर हमारा बनेगा process अब एक बनाना पड़ेगा process बी का stock तो हमें अगले पेज पर जाना ही पड़ेगा किसी हाल में प्रेटिंग अच्छी रखने है आपको पर्डिकुलर अई योनिट अमाउंट पर्डिकुलर योनिट अमाउंट ठीक है चलिए सब एक ही आगया एक ही आगया एक ही आगया एक ही आगया प्रोसेस बी का स्टाउक अकाउंट प्रोसेस सी और प्रोसेस सी का स्टाप एबनॉर्मल एबनॉर्मल लॉस कहलो नॉर्मल और एबनॉर्मल देखे बड़े सिंपल से है आप ना कुछ बच्चे ना ये जज बिलकुल भी ना करे कि इसके अंदर नंबर अफ अकाउंट ज़ादा है तो सवाल मुस्किल होगा वो फिर उनका अजंशन गलत है मैं कहूंगा ये सबसे आसान है अभी तक जितने आपने कॉंसप्ट किया बस फिलिंग करना है और एक एक दो दो अमाउंट आना है बस आपको पोस्टिंग आना चाहिए ठीक है सी और स्टॉंप तो है दो अकाउंट आप समझेगा सर हमें कैसे पता चलेगा कि ये काम करना है ये रहेगा तो सीरी सी बात है जब कभी भी आपको कॉस्टिंग के अंदर ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक दोनों गीवन हो तो आपको एक स्टॉक अकाउंट बना लेना चाहिए इस बात का आपको ध्यान रखना है लेकिन सर एक कॉस्टिंग याद आ रहा है जहां पे हमारा क्लोजिंग स्टॉक था अगर आपको याद हो तो सर ऐसा तो वहां पे तो आपने नहीं बनाया था मैं तो देखो सारी चीज़े लेके चलता हूँ ताकि आपको ना जिनको नहीं भी याद हो उनको भी याद आ रहे था कि हाँ था तो सही जहां एक उर्पे के साफ़ से बीचा था जहां तक मुझे याद आ रहा है कहां गया भीया कहां गया यह रहा अब यहाँ पे भी स्टॉक है 1 July 31, लेकिन यहां पे जो stock है न, वो हमारा opening और closing first year से start नहीं है, कहां कि हमारा पहला difference यह हमारा second year से start है, और यहां पे आपका closing stock इसी में बच रहा है, यहां पे हमने stock account नहीं बनाये था, although जो पिछला question होगा ना उसमें भी आप बिना stock account बनाए भी कर सकते हो लेकिन पहले हम stock account बनाके समझ लेंगा और फिर मैं यहाँ पर आऊँगा आपको difference बताने के लिए सर क्या फरक्ता जो यहां पर stock नहीं बनाए जिन बच्चों की पहली class है मैं कहना चाहूंगा उन बच्चों से कि आपको यह class नहीं समझ में आएगी because of कि यह class काफी हद तक आगे बढ़ चुका है हाँ एक दो टॉपिक और है दो classes का दो टॉपिक और इसके बाद नए टॉपिक में जोड़ जाएंगे आप पुराने recorded वीडियो देखके अभी complete कर सकते हैं जो doubt होगा उसके लिए तो हई है चलिए सर अब आ जाते हैं एंट्री करने पर ठीक है ना एंट्री करते हैं फटा फट सर एंट्री करो ओके सट्टू इंपुट प्रोसेस ए में दो हजार रुपे लगाया और आठ के हिसाब से कितना सोलह हजार इसके बाद material material कितना आठ हजार इसके बाद labor पर बारह हजार इसके बाद expense दो हजार इसके बाद stock opening तो यहाँ पे two opening stock कितने दो सो बट समझने वाली बात है कि सर यह दो सो जो है यह दो सो हमारा क्या है सर दो सो सिर्फ unit है नंबर रुपीज नहीं है रुपीज हमें खुद पता करना होगा और बाई साइड में आ जाएगा बाई closing देड सो ठीक है पहला प्रोसेस पहले डन करेंगे यहां पर इसने कह दिया stock valuation first July को वह valuation होगा एक रुपे unit के हिसाब से तो सर लो यह तो पता चल गया समझे बात क्या कहना चाह रही है समझ मैं इस बात आपको कि जो first July को valuation होगा वो कितने रुपे के हिसाब से होगा सर एक रुपे के हिसाब से होगा जिसको मैंने यहां mark कर दिया है stock on 31st July 2000 are valued assume कहता है कि जो 31st July को हमारा जो 2000 2000 तो है यह नहीं 31st July are to be valued at cost so by the month production prepare cost it sorry यह तो year है मैं 2000 unit का मज़ रहा था 31st March का जो भी आपका यानि यह वाला जो भी stock का valuation होगा जितने रुपे में यहां बन के तयार होगा उसी rate का valuation होगा अब देखो ना हमारे तीन method होते है लीफो फीफो weighted average stock में आपने सुना होगा तो हम यहां पे क्या follow कर रहे हैं देखो हम क्या कर रहे हैं कि हम जो stock बचा रहे हैं वो नए वाले में से बचा रहे हैं यानि इसका कहने का मतलब है इसकी जगह पर एक सब्द को इस्तमाल कर सकता था नए वाले stock को बचाना है नए वाले stock को बचाने का मतलब कौन सा method लगेगा फीफो कौन सा method लगा रहा है ये फीफो अगर ये फीफो वर्ड का इसकामाल कर ले एक्जाम के अंदर तो घबराना नहीं है मैं भी apply करके दिखाऊंगा चिंता मत करो देखते जाओ बस आप मैं apply करके definitely दिखाऊंगा आपको फटा फट से चली आईए total unit कितने हो गए सर 2000 और इसका खर्चा कितना हो गया अठारा चेट चौबेस चौबेस और बाराच च्छतिस और दो अठिस calculation चेक करते रहिएगा by normal loss निकालते हैं सर कितने परसेंट बोला है दो परसेंट डेट इस हमारा कितने चालीस दो परसेंट चालीस कितने रुपे के हिसाब से बिखेगा एक तो कितने का बिखेगा चालीस तो सर अगर ध्यान से देखो आप तो सर यहां पे 2000 यूनिट था और आपके 40 नुकसान होगे तो 1960 बनना चीए लेकिन सवाल कहता है निस सो पचासी बने तो यहां पे आजाएगा बाइ अबनौर्मल लॉस कितने यूनिट है 50 स्वार्टि दस यूनिट है कितने यूनिट है अबनौर्मल लॉस 10 यूनिट है 10 यूनिट का हमें रेट निकालना पड़ेगा रेट निकालने का फॉर्मूला क्या होता है total cost वही जो सिखा रखता है मैं डारेक्ली लिखना हूं 38000 माइनस में normal loss 40 divided by आपका 2000 माइनस में 40 आप बता दिजिए rate क्या आया 19.36 आपने rate बता दिया तो इसका मतलब इसको multiply करना पड़ेगा 19.36 से जो कि आ जाता है हमारा 193 रुपए 6 को हटा इये और अब बचेगा buy अब जो भी stock बचेगा वो हम कहां transfer करेंगे सर डायरेक्ट यहां आ जाएगा next process में आ जाएगा तो हमारा किसमें आ जाएगा next process नहीं प्रॉसेस stock account में चला जाएगा सर कितने चला जाएगा 1950 डिफरेंस ले लो आप वो जादा better रहेगा तो सर अगर 38,000 में से 40 माइनस में 1993 तो यह 37,667 यह ने थोड़ा बहुतना फरक आ सकता है 10 रुपे 15 रुपे 20 रुपे तक का फरक आएगा आपका तो इसमें आपको घबराना नहीं है कि भाईया इतना सारा फरक क्यूं आ रहा है क्यूंकि हमने point को fraction को ignore किया है इसका आप देख लीजिएगा बस सभी बच्चों से एक यही है कि मेरे totaling को थोड़ा चेक करें जो आप totaling बताते हैं मैं लिख देता हूं कई बार तो उसको आप चेक करते रहेगा live class में जितने भी बच्चे join है वो फटा-फट से देख लीजिएगा सर इसमें stock account क थोड़ी दिर बाद दूँगा मैं इसमें stock account क्यों बनाया गया है ठीक है ना इसका मैं जवाब दूँगा थोड़ी दिर बाद चलिए सर यहां पर आगया two process कहां से आया यह से कितने आगया 1950 कितने खा 63 ठीक है अब सर question raise होता है यहां पर के सर आपके पास ध्यान दीजेगा यहीं करता हूं आपके पास 200 यूनिट था और 1950 बनाया मतलब क्या समझे सर 2150 यूनिट आपके बन चुके हैं और आपने कहा कि मैंने 1500 बचा लिए हैं मैंने 1500 बचा लिए हैं सर बचा लिए हैं मैंने 1500 तो इसका मतलब आप अगले process में भेजने के लिए तैयार कितने हो 2000 यूनिट आप send कर दोगे सर कहां send कर दोगे आगे तो buy side में आजाएगा buy आपका आजाएगा यहां पर process कितने यूनिट 2000 यूनिट और रेट जो रहेगा ना इसका सर जो रेट आपने यहां निकाला है ना इसी रेट से आसान तरीका फिर भी फरक आएगा अब मैं करके दिखा दूँ ताकि आपको भी पता चले अरे क्या होगा सर यह 2150 और 37967 अब डिफ्रेंस जब लेंगे नहां तो कुछ और ही amount आ रहा होगा सर मैं अगर डिफ्रेंस लूँ यह कैसे हुआ यह ज़्यादा क्यों आ रहा है भ हैं यह 200 युनिट है 2000 है तो यह मैंने हम गलत कर दिया 2000 तो सही कर रहे हैं ऑ कर एक बार चेक कर ना ब्क के अंदर काहा इस सायद मिस्प्रेंट हो गया हो एक रुपे कि अद्वेशन जा रहे क्या जा रहे यह है कि वैल्यूएशन एक रुपए पर हां एक रुपए है इसका तो यह यहां पर देखो ना नीचे एक लिखा है 19 लिखा है अच्छा अच्छा फिर गडबड़ कर दिया यह डेट है सर जुलाई एक को स्टॉक वेल्यूशन जिल एस पर यूनिट यहां दे रखा है अरे कहां देख लिया हमने कहां देख लिया भाई यह होती है गलती देखो दे रखा था बच्चे ने कमेंट में दिया होगा मैंने ध् 37666 प्लस 3800 एक तालेस पान सो सड़सट अरे मैं पैंतालिस की ज़िए गां एक तालेस पान सो सड़सट तर यहां भी एक तालेस पान सो सड़सट ठीक है डिफरेंस ले ले लेते हैं 38720 एट इस 2847 अब कुछ बच्चे कहेंगे सर इसका रेट कैसे डिफरेंस लेंगे कि नहीं इसको मैंने मल्टिप्लाई किया है 19.36 से जबकि आप जब देड़ सो को मल्टिप्लाई करोगे ना 19.36 से यह देख चार रुपए ठीक है ने 2900 क्या रहा है हमारा चार तो डिफरेंस आएगा या तो आप इसको बैलेंसिंग फिगर कवर करिए या इसको बैलेंसिंग फिगर करिए आप बुक से भी कई वच्चे चेक करते हैं आंसर मैं जानता हूं तो यह परक आएगा सौसे डेट सोका तो इसमें बुरा नहीं मानना गलत नहीं है बलकू सही है अंसर वो पॉइंट के डेसिमल के वज़े से हो रहा है ठीक है अब यहां पर डालेंगे टू प्रॉसेस ए स्टॉक एके स्टॉक से आएं 2000 और 38720 ठीक है अब यहां पर क्या क्या लगेगा सर फिर से लगेगा मटीरियल कितने मटीरियल तीन हजार और क्या लगेगा सर लेबर लगेगा कितने और क्या लगेगा सर एक हजार और क्या लगेगा सर अब यहां आउट्पुट बता रखा है सर इस प्रॉसेस का भी देखे न मजए की बात तो इस प्रॉसेस का भी बता रखा क्या भी होगा तो नॉर्मल लोस जो हम बता रहें न वही होगा तो नॉर्मल लॉस देखो पांच परसेंट है तो 5% होता है दो हजार का 100 और इसको बेचना एक रुपैसे है तो 100 तो काइदे से देखा जाए तो आपने 2000 यूनिट को लगाया है और जिसमें से आपका 100 का नुफसान हो गया that is 1900 तो आपका बचना चाहिए लेकिन सवाल क्या कहता है 1925 है सर इसका मतलब सर यहां पे गेन हो ज और कितने का 25 यूनिट का इसका मतलब हमारा बाय प्रॉसेस या बाय स्टॉक लिख देते हैं बाय स्टॉक अकाउंट स्टॉक बी के अकाउंट में कितना जाएगा हमारा 1925 ठीक है ना अब हमें एक रेट निकालना पड़ेगा यहां तक जिस बच्चे को डाउट है जो टोटल के बाद आप सभी से इसके डाउट पूछ लोगा ठीक है सर रेट निकाल लेते हैं इसका रेट नहीं मैं यहां लिखके दिखाऊ ना बच्चों बच्चों अड़तिस साथ सो बीस तीन हजार आठ हजार एक हजार सर पचाथ साथ सो बीस हमने इसको टोटल कर लिया इ सो यही सही लिख रहा हूँ ना मैं डिवाइड़ बाइए उननिस सो दो हजार माइनस में माइनस में सो क्या रेट आया था माइनस सो अरे पचास साथ सो बीस माइनस सो और दिवाइड़ बाइए उननिस सो है ना 26.64 26.64 यानि ठीक है 26.64 तो सर अब हर किसी को multiply कर दो 26 इसको पहले तो 25 को कर देते हैं इंटू 25 सर यह आ गया हमारा 666 अब 660 भी हो सकता है अगर मैं राउंड फिजर ले लू तो तो सर यह 2025 और 38720 तीन हजार आठ हजार एक हजार और ट्रिपल सिक्स 15386 सर 26 और दो हजार पच्चिस और 51 380 माइनस कर देते हैं 100 तो सर इसका आ गया 51 2018 इसमें भी फरक आ सकता है तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है अब यहां तक बताईए किसको समझ में नहीं आया सर वेडनस की class recorded upload नहीं हुई है नहीं हो चुकी है अंशु आपका मैं फिर भी चेक करवा लूँगा सभी के डाल चुका हूँ मैं आप जाके देखेंगे classes हो चुकी upload फिर इसमें stock account क्यों बनाया अक्षत मैं आपको clear करूंगा अभी नेहा method of costing मिल जाएगा process account से method of costing में मिल जाएगा process account बिल्कुल किसी ने पूछा था 10 year में process account question कौन से unit का है हाँ चलेगा भाई friction हम लेके चल रहे हैं कहां पे कहां पे हाँ तो आप पूरे में तो लोगे तो दिखो amount जादा है तो आजाएगा फरक मैं मना नहीं करा चली किसी बच्चे का doubt है तो आप बताईए कि इसमें सब doubt है नहीं तो हम आगे बढ़ेंगे किसी का भी doubt है तो बताईए नहीं तो हम आगे बढ़ते हैं लास सवाल है ये और कुछ बच्चे ना program और honors वाले बच्चे ना कई बार में इसे सवाल पूछते हैं सर ये honors में आएगा सर ये program में आएगा तो भईया मैं कहूँँगा कर लीजिए जब तक आपको समझ में आन क्या ठीक मानेगा देखो इसके अंदर जब friction का point है तो examiner वो सब कुछ मतलब के पता है के friction के वजए से उसका उपर जा रहा होगा exact answer कभी किसी का नहीं आता लास्ट वाला दुबारा बता दो लास्ट वाला दुबारा नी ठीक है सर लास्ट वाला बता दो लास्ट वाले में मैंने क्या बताया ये तो देखो 2000 यहां से उठके आ है और सारे खर्ची हमने डाल दिये फिर ना हमने जब calculation किया कि भीया 2000 में से 100 normal loss हो गया तो 1900 1900 तो हमारा रेट निकाला multiply करा और कर दिया इसका stock account बनेगा यह देखो बैने stock में 1925 को ले जाते हैं लेकिन stock account पे सबसे पहले लिख लेते हैं two opening stocks है ना two opening stock two opening stock और फिर two process बी opening stock कितने का था सवाल पीछे जाना पर है और opening stock 300 और closing 400 तो तर 300 और यहां पर by closing opening stock का सवाल में rate दे रखा है opening stock का देखेंगे तो सवाल में rate given है तर कितने रुपे 27 रुपे तो आप 300 को 27 से multiply करोके आता है एक्यासी सो रुपे ठीक है ना और process वी से आया था हमारा कितना आ नो हजार पक्चिस कितने आ रहे है भाई उननीस सो पक्चिस है उननीस सो पक्चिस और एक्यासी एक मिनुट एक्यावन दो बुक से नहीं देखके बताना वाई जो मेरा हंसर वो बता है हाँ करवा देंगे 16 कोई बड़ी बात नहीं अभी कर लेते हैं बिल्कुल चलिए सर अब हमें अगले process में भेजना है तो अगले process में कितना जाएगा नहीं पता सर क्यों? क्योंकि आपके पास total कितना है ये? हिसाब लगाईए ये total कितना है 19 और 3 2125 टोटल कितना है सर 2125 जिसमें से 400 तो बचाई लिए तो अगले process में बाकी जाएगा? process C कितने 2200 और ये लो 2225 चार सो बचाल ये तो 1825 फीक है? अब सर इसका rate क्या होगा? सिंपल सी बात है जो rate आपका यहाँ पे आया था उसी rate से जाएगा जो कि आपने निकाला था क्या? 46.64 इंटू में 1825 अड़तालिस छेसो अठारा अड़तालिस छेसो अठारा अब difference ले लेंगे कोई बात नहीं इक यासी सो इक यासी सो इक यावन टू एट सिस फाइव नाइन थ्री एट सिस फाइव नाइन थ्री एट सिस माइनस अड़तालिस छेसो अठारा अरे क्या आ गया? दस? 708 ठीक है अब सर ये वाला मैं प्रोसेस C में जाने के लिए तैयार है यहाँ पर प्रोसेस B 1825 48618 अब फिर से लगेगा टू माटीरियल 2000 Labor 6000 Expense 3000 और नॉर्मल लॉस जो है ना इसमें 10% है 182.5 आ रहे तो मैं 182 ले लू या 183 ले लू फरक नहीं पड़ता ध्यान रखिएगा 4 रुपे के हिसाब से दे रखा है आपको तो 182 इंटू में 4 ये विग्जया 708 अब हम हिसाब किताब बनाते हैं सर 1825 यूनिट डाले थे जिसमें से 182 तो चले ही गए तो 1825 में से 182 चले गए तो 1643 यूनिट बनके तयार होना चाहिए लेकिन सवाल क्या कहता है यूनिट बनके जो तयार हुआ 1590 इसका मतलब और कम बनाये मारा तो भया 1590 ही बनाने में कामियाब हुए तो इसका मतलब देखा जाए तो सर 53 यूनिट का एबनॉर्मल लॉस है एबनॉर्मल लॉस है तो 53 यूनिट अब इसका रेट निकालना पड़ेगा सर सर रेट निकाली है रेट क्या होगा टूटल करते हैं कर ले अड़तालिस छेसो अठारा दो हजार छे हजार तीन हजार उनसट छेसो अठारा उनसट छेसो अठारा 59618 1825 1825 ठीक है ना माइनस कर लेते हैं यहां से और जो होगा हम यहां पर देख लेंगे तो यह आगे हमारा 59618 माइनस 728 डिवाइड बाइ 1825 और यह हम पहले सीख चुके हैं इसलिए मैं फटा फट से कर रहा हूं ठीक है बताइए क्या रेट आया 39 32.19 तो इसको मल्टिप्लाई करेंगे 32.19 तब चलिए 32.19 इन्टू में त्रिप्पन यह आगे हमारा 1706 अब लगे का हमारा बाइब प्रॉसेस प्रॉसेस स्टॉक अकाउंट सर कितने चले जाएंगे उन्निस पंद्रा सो नभ्य यूनिट कितने गए पंद्रा सो नभ्य यूनिट सर कितने का पड़े का डिफ्परेंस ले ले थे उन्सट छे सो अठारा माइनस सासो अठाइस माइनस सत्रा सो छे अहीं धीos प्रॉसेस से ना की इक सो चुरासी की फिफ्टी सैवन थाओजन वानेटि पो रूपिज अब सर देखा जाए न bureau प्रॉसेस सी Pas के अंदर न देखो यो तीसरा report यहां पे क्लोजिंग स्टाउड बचा ही नी तो मतलब क्या है सारा हमने बेच दिया अब यहाँ पे सेल सब्सक्राइब का इस्तमाल करेंगे हम तो सबसे पहले आज और टू ओपनिंग स्टॉक कितने ओपनिंग 500 है और उसका रेट भी दे रखा इंपेक्ट और टू प्रॉसेस ती प्रॉसेस ती से आए हमारे पास 1590 जेट इस आपका 57 184 इसके बाद 18250 मेरे को क्लोजिंग तो है नहीं यहां पर ओपनिंग का क्या है 18250 कैसे लिख रहे हो आप यह 18250 यहां रेट जो दे रखा है 36.5 मैं उसी से मल्टिप्लाई कर रहा हूं बार बार कितने 36.5 कहां गया सर ठीक है अब चलिए टोटल करके बाकी का आपकी इच्छा है इसमें कुश्चन में कहेगा कि बेच दिया तो बिक जाएगा पी एंडल बनेगा अगर बोलता नहीं है कि नहीं बिक है तो हम क्या करेंगे यहां पर हम लिखेंगे सर यहां पर एफजी फिनिस गोड़ तो पांसो और पंदरा दो हजार नब्बे दो हजार नब्बे और सतावन वन एटी-फोर प्लस अठारा दो सो पचांस 75 75 और 75 और यह आगया 20 नॉर्मल लॉस तो यहां होता है यहां कबसे होने लगती है ठीक है सर 29 तारिक की क्लास अपलोड नहीं हुई है मैं भी चेक कर आ लूँँगा दो बच्चों ने बोल दिया बाकी मैंने अपनी तरफ से बोला था कि अपलोड हो जाएगी और कुछ बैच में तो मैंने खुछ चेक किया था आप देख लेता हूं जिन बच्चों को नहीं विजवल हो रहा वो चेक कर लेंगे ठीक है यहां तक कोई समस्या सर यहां तक क्लियर है और यहां तक में अब स्टॉक अब बच्चे पूछेंगा सर इसमें स्टॉक अकाउंट क्यों बनाया और पिछले में क्यों नहीं बनाया चलिए आते हैं आपके साथ आपके सवाल का जवाब देना बहुत जरूरी है यह रहा पहले चीज यहाँ पे opening और closing stock का rate नहीं given और उस वाले में rate given था समझे बात को, यहाँ पे rate है क्या rate है क्या वहाँ पे opening stock बता रहा है क्या 8000 unit इतने से उकर नहीं वहाँ पे हमने rate वही consider किया था जो इस process है, देखें यहाँ पे जो closing stock दे रखा है ना आपको, opening stock कहां गया, कहां गया, भाई, कहां गया, opening stock इसमें दे रखा है 8000, तो हमने rate मान लिया, जो यहाँ से rate आया होगा, वही ले लिया लेकिन उस वाले सवाल के अंदर आपको rate दे रखा था इसलिए हमें यहाँ पे stock account बनाना पड़ा, क्यूंकि हम अच्छे से balance, अगर rate दे देता तो कभी match ही नहीं होता आपका यह, ठीक है ना तो इसलिए करना पड़ा आपको और कोई खास वज़े नहीं था उसका करने का, तो चलिए आपको पता चलिए, अगर opening closing stock देता है, तो कोई लोचे आली बात नहीं है, stock account जरूरी नहीं बनेगा, लेकिन हाँ, उसका rate दे देना, केतने का बिकेगा यह, तो फिर आपको stock account अलगते separately बनाना पड़ेगा अब सर, normal और abnormal की बात कर लेते हैं, normal और abnormal की बात करते हैं, कैसे आएगा, अरे, मेरा green marker कहाँ चली गया आपसे, normal, abnormal, सबसे पहले हम आजाते हैं, पहले process में से, सर, one में हमारा न, normal loss भी है, abnormal भी है, तो हम normal को abnormal को, कहां लिखेंगे two में, two process, a, और normal में भी आएगा two process, क्या आएगा, b, a, normal loss कितना था, 40, और कितने रुपए का, 40, abnormal कितना है सर, abnormal 10, 193, 10, 193, अब सर, process b की बात कर लेते हैं, यहीं पर पीछे ही है, process b में एक जगा gain है, और normal loss है, normal loss ही है, nl करते हैं, 100 और 25, 100 और 25, तो सर, normal loss है हमारा process, b से 100 और बिका भी 100, abnormal gain है, वो by में चला जाएगा, by process, बी 25 और रेट है, 666, c process हमारे सामने ही है, तो पीछे जाने की जुरत नहीं है, यहाँ पे हमारा abnormal loss है, two process, c, कितने loss है, 53, 53, और 1706, और यहाँ पे normal loss भी है, two process, c, कितने normal loss है, अब सबसे पहले normal loss अकांट को बंद करो, सब को बेच देंगे हम, सब को बेच देंगे मतलब यहाँ से बेचना है, by process, a का बिकेगा, कितने unit, 40 unit, पूरे बेचो, 40 का, by process, b का बेचो, sir, b के न हम पूरे 100 नहीं बेच सकते, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि जिस process के अंदर gain और loss दोनों होगा, तो gain को minus करके बेचते हैं, तो यहाँ पे भाईया, 100 बेचना था, पर 25 तो gain हो गया, तो हम बेचेंगे सिर्फ 75, और वो भी कितने रुपए का, sir, वो भी बेचेंगे कितने रुपए का, sir, 75 खा, और process C के अंदर बिखेगा, पूरे हमारे 182, ठीक है, और 708, तब यहाँ difference आजाएगा, sir, कितने इका difference आजाएगा, फटा-फट से, 400, 182, यह 300, 22, और यह कितने, 860, 300, 22, 800, 68, अब difference जो आजाएगा, वो चला जाएगा, by abnormal gain, कितने आए, 25, तो यहाँ आजाएगा, two normal loss, कितने रुपए आगए, तो यहाँ आजाएगा, हमारा 25 रुपए, इसका difference बताईए, 868, माइनस, हाँ, 25 ही आएगा, यहाँ से जो भी होगा, देखो, पिछली class के अंदर मैंने किया था न, इसको भी उठा के, मैंने पहले abnormal में भेजा था, फिर net निकाला था, तो कुछ बच्चे सोच रहे होंगे, तो अब मैं अलग-अलग कर देता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ, अब नुकसान भी देख लो भाई साब, आपको abnormal जो loss है, इसको बेचेंगे पहले, process A का बेच दो, 10 unit 10 रुपे में, process B का बेच दो, 53 unit 53 रुपे में, नई C है, C का तो कितने से बिक रहा था? 4 रुपे में, process C का कितने का भी किरा था सार? 4 के साब से, 212, तो सर अब यहाँ पर आ जाएगा, by CPL, यह नुकसान, तो 10, 193, प्लस 1706, 8999, 1900 आ रहा है हाला कि, यहाँ पर मैंने यह ले लिया, कोई डरने वाली बात नहीं है, इसमें के सब नंबर कट जाएंगे, तो 63, और 899, और यह कितना आ गया? 77, 78, जो भी आ जाए, यह हमारा पूरा सवाल खतम हो जाता है, तो मैंने इस question में आपको clarity दे दिया, कि कब आपको stock account बना लेना चाहिए, और कब आपको stock account नहीं बनाना चाहिए, पहली बात, दूसरी बात, आपने यह वाली चीज़े तो आपने पहले से करी हुई है, profit and loss इसके बाद बनाया जाता है, जो कि हमारा पिछला सवाल जो recorded अपलोड किया, कुछ बच्चे नहीं कहारा है, का अपलोड हो जाएगा, तो वो profit and loss का, वो भी देखना जरूर है आपको वीडियो, सर कोई ऐसा question नहीं, कि समझे, बोले, stock, closing stock का rate भी find करो, नहीं, ऐसा कोई भी question नहीं है, जहां पर बोलेगा कि आपको opening closing का rate find करो, अल्रेडी आपने पीछे find कर दे, तो बोलता नहीं है कभी भी, आप जब कुछ questions, एक same type का question और देदूँ, आपकी किताब में practical problem है, मेरे खाल 17-18 के असपास, तो वो भी same type का ही question है,